हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं SRM Contractors IPO के बारे में। आप सभी को पता है कल यानी कि 26 मार्च को है इसकी क्लोजिंग डेट। तो क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, latest subscription data, latest grey market premium और ओवरऑल सिनेरियो जो है इस कंपनी का करंट मार्केट के सिचुएशन में क्या सेफ है या नहीं है। अगर जो नहीं है सेफ तो क्या हो सकती है सेफ्टी पॉइंट, क्या है लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्रीमियम, हर एक चीज आपके साथ इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। साथ में शॉर्ट में business, financials and long term में जा सकते हैं, नहीं जा सकते हैं, या लिस्टिंग इंग्लिश जाए वो भी बताने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा ताकि आपको सारी जानकारी सही तरीके से समझ में आ सके और आप इस दी हुई जानकारी का फायदा उठा के अपने लिए एक सेफ और बढ़िया डिसीजन बना सको। तो अपनी डिटेल स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले इसकी इंपॉर्टेंट डेट से। गाइस ये IPO 26 को ओपन हुआ था, 28 ऑफ मार्च को क्लोज हो जाने वाला है। अलॉटमेंट फर्स्ट ऑफ अप्रैल को रहने वाली है, थर्ड ऑफ अप्रैल को इसकी लिस्टिंग डेट। स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे 210 इसका प्राइस बन रखा गया है। 130.20 करोड़ का साइज है सर, यानी कि बहुत ही छोटे साइज का IPO है, ठीक है, इस बात का ध्यान आपको देना है। 35% कोटा रिटेल्स को रखा गया है और इसमें सिर्फ और सिर्फ 31,000 एप्लीकेशंस अप्रॉक्स रिजर्व रखे गए हैं रिटेलर्स के लिए। करीब 316 एप्लीकेशंस स्मॉल एचएनआई और 633 बिग एचएनआई के लिए रिजर्व रखे गए हैं, ठीक है। तो ये हो गई इसकी बेसिक डिटेल्स। इस कंपनी के बिजनेस की बात करें तो कंपनी 2008 से कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट वर्क कर रही है इस तरीके प्रोजेक्ट का, ठीक है, जिसमें गवर्नमेंट बिल्डिंग्स के साथ साथ टनल, पुल, रोड्स, ठीक है, ये सारी चीजें आते हैं। इसके साथ ही कंपनी ने काफी अच्छे प्रोजेक्ट भी किए हैं और कंपनी के पास कभी करीब 7 से 8 अभी पेंडिंग प्रोजेक्ट पड़े हुए हैं जिसपे कंपनी काम कर रही है। तो कंपनी का बिजनेस बढ़िया है और जिस तरह का इसका सेगमेंट है बिजनेस का उसमें आगे और ग्रोथ देखने को मिलने वाली है, क्योंकि जो इंडियन गवर्नमेंट है ना वो इंफ्रा पे काफी ध्यान दे रही है और ये जम्मू एंड कश्मीर में काम करती दिख रही है, तो वहां पे अभी काफी डेवलपमेंट होना बाकी है, अभी तो शुरुआत हुई है, ठीक है। अब कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो कंपनी प्रॉफिटेबल भी है। आप देखोगे यहाँ पे 8.27 करोड़ का प्रॉफिट था, फिर 17 हुआ, फिर 18.75, मतलब बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन आप दिसंबर तक ही देखोगे तो करीब 21 करोड़ का प्रॉफिट बना लिया है, ठीक है। तो रेवेन्यू डेटा देखे, एसेट डेटा देखे, हर एक चीज हमें पॉजिटिव मिल रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे बोरोइंग का इशू है बट वो भी ज्यादा दिखेगा क्योंकि जो पैसा मार्केट से उठा रही है ना उस पैसे को ये इस बोरोइंग को पे करने में लगाने वाली है, कुछ पैसा, सारा नहीं तो थोड़ी बहुत बोरोइंग रह जाने वाली है, ठीक है। तो फाइनेंशियली कंपनी स्टेबल है, कंपनी का जो बिजनेस है वो भी स्टेबल देखने को मिल रहा है और फ्यूचर में ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। आरओसी की बात करें तो 29.43 का है, आरओई की बात करें तो लगभग 25 के आसपास निकल जाएगा, बहुत ही बढ़िया है। पैट मार्जिन करीब 8.98 का निकल के आ रहा है, जो कि काफी पॉजिटिव हमें देखने को मिल रहा है। पीयर कंपैरिजन करने जाएं तो इस कंपनी का मतलब SRM Contractors का करीब 18.76 निकलता दिख रहा है पी। बाकी कंपनी से कंपैरिजन करोगे तो आपको देखने को लगेगा कि इससे सस्ती है, इससे सस्ती है, इससे थोड़ी सी महंगी है और इससे थोड़ी सी सस्ती है, बहुत डिफरेंशिएशन नहीं है। जो अच्छी कंपनी है उनसे बहुत ज्यादा गैप नहीं है। तो यहाँ पे कंपनी देखो लिस्टिंग गेन के लिहाज से गैप छोड़ा तो है, बट ऐसा भी नहीं कि बहुत सस्ता प्राइस बन रही आई है कंपनी, ठीक है। तो ओवरऑल जो सिनेरियो कंपनी के फेवर में है, कंपनी का जो डेथ है वो भी कम हो जाएगा, कंपनी का फाइनेंशियल डेटा ठीक है, बहुत तोड़ू फोड़ू रिटर्न नहीं बना रही है, प्रॉफिट नहीं बना रही है, लेकिन हाँ डिसेंट सा प्रॉफिट और ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल जो चीजें हैं वो पॉजिटिव है। दूसरी चीज यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी का जो साइज है वो भी छोटा है, तो भाई छोटे साइज पे सब्सक्रिप्शन भी होना चाहिए। अभी मार्केट का जो सेंटिमेंट है IPO का वो थोड़ा सा नेगेटिव है, आपने भी देखा मार्च के IPO जो भी लिस्ट हुए उनकी पिटाई होती दिखी है, तो थोड़ा सा सेंटिमेंट्स नेगेटिव है। अदरवाइज जो कंपनी आई है इसमें ओवरऑल जो चीजें हैं वो ठीक देखने में लग रही है, थोड़ा सा प्राइस और सस्ता होता तो बेहतर होता, ठीक है। तो इस IPO में देखो लिस्टिंग के लिए जाना या लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए जाना, इसके बारे में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। क्यों सोचना पड़ेगा वो आपको बताता हूं। सबसे पहले तो देख लो इसका जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो हमने न्यूज चैनल पर शेयर कर दिया था। इस न्यूज चैनल को आप डिस्क्रिप्शन में दो नंबर पे लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आपको हर IPO का सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज, मार्केट के important news, subscription data, GMP सब कुछ मिल जाएगा। साथ में ये चैनल जहां पे आप देख सकते हो आज के दिन करीब एक सौ साठ पॉइंट गेन देखने को मिला, एक लेवल था वो एक्टिव नहीं हुआ। कल के दिन देख सकते हो यहाँ पे एकदम साइडवेज मार्केट था, उसके बावजूद भी चालीस पॉइंट एक में, चालीस पॉइंट सेम कॉल में दोबारा देखने को मिला। उसके पहले देखो नब्बे पॉइंट, दोबारा नब्बे पॉइंट, यहाँ दो सौ पचास पॉइंट, यहाँ देख सकते हो एक सौ नब्बे पॉइंट, फिर पचास पॉइंट, यहाँ देख सकते हो दो सौ साठ पॉइंट, जियो फंड में बहुत बढ़िया गेन, यहाँ देख सकते हो टाटा केमिकल में बहुत बढ़िया गेन, ठीक है। स्विंग लेवल थी ये सारे स्टॉक्स के पाँच सौ चालीस पॉइंट, नौ सौ पॉइंट गेन। तो रेगुलरली आपको यहाँ पे Nifty, bank Nifty, stock option, intraday, swing call, personal call, learning के लिए ऑडियो सपोर्ट, टेक्स्ट सपोर्ट और बहुत सारी चीजें देखने को मिल जाती है। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में नंबर एक पे देखने को मिल जाएगा, नंबर दो पे मैंने आपको न्यूज चैनल का बता ही दिया है, ठीक है। फटाफट इसको ज्वाइन कर लो, काफी आपके काम का है ये, काफी सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलने वाली है free of cost, proper guidance के साथ, ठीक है। तो हम वापस आते हैं इसके सब्सक्रिप्शन डेटा पे। अब सारी चीजें ठीक है, हमने भी डिस्कस किया है, लेकिन सिर्फ एक सौ तीस करोड़ का IPO अगर जो सत्रह गुना ही डे टू तक सब्सक्राइब हो, खासकर तब जब इसके आसपास कोई IPO ना हो, तो ऐसी कंडीशन में कहीं ना कहीं यह है कि भाई मार्केट ट्रस्ट नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो अगर जो आप डे थ्री पे वेट कर रहे हो तो भाई कम से कम सेफ्टी पॉइंट के लिए ऐसे रिस्क ले सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, छोटी मोटी लिस्टिंग ले जाया जा सकता है। लेकिन अभी मार्केट आपने देखा ही है, अगर जो लिस्टिंग के टाइम तक मार्केट थोड़ा सा भी रिवर्सल मोड में आया, इलेक्शन की वजह से कह सकते हो या दूसरा फियर कह सकते हो, तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो भाई सेफ्टी पॉइंट के लिए एटलीस्ट एक सौ तीस करोड़ के IPO में सत्तर गुना कम से कम तो हो ही हो ही जाना चाहिए। मतलब यहाँ पे मान लो सत्तर से अस्सी गुना का जो सब्सक्रिप्शन हो जाता है तब तो सेफ्टी देखने को मिलेगी, नहीं तो फिर अदरवाइज रिस्क ही रह जाने वाला है। एक सौ तीस करोड़ का IPO आप एसएमई कैटेगरी उठा के देखो, इससे ज्यादा सब्सक्राइब हो जाता है, ठीक है। और दो दो सौ गुना सब्सक्राइब होते हुए IPO भी आपने देखे होंगे अगर जो आप एसएमई को फॉलो करते हो। तो यहाँ पे साइज लगभग एसएमई कैटेगरी वाला ही है, तो हम इससे उम्मीद कर सकते हैं। ऊपर से दूसरे IPOs नहीं है मेन लाइन में और मार्केट के पास अच्छा खासा पैसा पड़ा हुआ है डालने के लिए, तो अगर जो नहीं मार्केट से पैसा आ रहा है that means कि कहीं ना कहीं फियर है। और सिंपल सी बात है, अगर जो मार्केट फियर में रहेगा और कोई IPO की तरफ बुलिश नहीं रहा तो कितना भी अच्छा IPO वो पिट सकता है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। तो भाई सेफ्टी के हिसाब से देखा जाए तो इसमें मुझे लगता है रुक के आ, वेट करना चाहिए, उसके बाद ही लगाना चाहिए लास्ट डे में, नहीं तो फिर अगर जो अभी हम डिसीजन ले रहे चलो भाई लगा लेते हैं, तो छोटा मोटा लिस्टिंग गेन के लिए थोड़ा मोटा रिस्क लेके जाया जा सकता है, नहीं तो फिर सेफ्टी चाहिए, तो मैंने आपको चीजें बताई दी, ठीक है, जो रीजन था वो भी आपको बता दिया। फिलहाल के इस IPO का जो GMP है वो हमें नब्बे से पंचानवे रुपए के आसपास निकलता दिख रहा है, कहीं डिमांड थोड़ी ज्यादा भी है तो कंफर्म डिमांड नहीं है वो, कंफर्म डिमांड नब्बे से पंचानवे के आसपास, जिस हिसाब से करीब चालीस पैंतालीस परसेंट अगेन होता है, ठीक है। तो स्टेबल डिमांड है और ये एक बढ़िया डिमांड है अगर जो देखा जाए करंट सिनेरियो में तो। तो आपका क्या डिसीजन है, आपने इस IPO में लगा दिया है या लगाने वाले हो, कमेंट करके बताना जरूर। साथ में वीडियो कैसी लगी ये भी अगर जो आपको चाहिए तो एक बार मैं लास्ट डे पे आपके लिए फाइनल डिसीजन वीडियो भी डाल दूंगा, कमेंट करके बताना अगर जो आपको चाहिए। साथ में Telegram पे जरूर जुड़ जाना, वीडियो को लाइक करके ढेर सारे कमेंट करके सपोर्ट जरूर दिखाना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, करते हुए thank you watching guys, please stay healthy, stay wealthy and bye bye for now.